Hello students, this is Tanusri. तो आज हम शुरू करेंगे Ex-7.6 का क्वेश्चन नंबर 5। तो चलो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 देखो, complete the addition subtraction box. तो देखो यहाँ पे जो बॉक्स है ना, ये है एडिशन सब्ट्रैक्शन का बॉक्स, तो इसको कंप्लीट करना है। मतलब देखो यहाँ पे ब्लैंक है, इसको फिल करना है एडिशन करके या सब्ट्रैक्शन करके। तो हमें देखना है कहाँ पे एडिशन करना है और कहाँ पे सब्ट्रैक्शन करना है, यही हमें समझना है। तो देखो यहाँ पे देखो, देखो इस तरफ एरो है और यहाँ पे देखो प्लस है, मतलब ऐड करना है। तो ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे होगा, ठीक है। ये एरो दिया हुआ है ना, इसका मतलब है ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे होगा, ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे होगा, यहाँ पे जो दो फ्रैक्शन आएगा ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे आएगा, ठीक है। और देखो यहाँ पे नीचे की तरफ एरो है और यहाँ पे है माइनस, मतलब सब्ट्रैक्ट करना है। तो ये दो फ्रैक्शन सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे लिखना है, ये दो फ्रैक्शन सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे जो दो फ्रैक्शन आएगा ये सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे लिखना है। यही करना है, ये करके इसको फिल करना है। अच्छा, तो हम फर्स्ट क्या करेंगे, या तो एडिशन कर सकते हो या तो सब्ट्रैक्ट कर सकते हो फर्स्ट, ठीक है। इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ ये फील करना है। तो हम फर्स्ट करेंगे सब्ट्रैक्ट करके ये दो फील करते हैं और फिर हम ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम फर्स्ट ये दो बॉक्स को फिल करेंगे। तो यहाँ पे देखो एरो इस तरफ है, तो मतलब ये दो सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे करना है, ये दो सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे लिखना है। तो हम फर्स्ट सब्ट्रैक्ट करेंगे। अच्छा, तो यहाँ पे है two upon three minus one upon three, ठीक है। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखो ये लाइक फ्रैक्शंस है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है, तो डिनोमिनेटर सेम रहने से वो लाइक फ्रैक्शंस होता है। लाइक फ्रैक्शंस का सब्ट्रैक्शन करना है तो क्या होगा, देखो डिनोमिनेटर सेम है तो डिनोमिनेटर 3 हो जाएगा और ऊपर न्यूमरेटर्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, two minus one, two minus one तो हो जाएगा वन अपॉन थ्री। तो यहाँ पे हो जाएगा वन अपॉन थ्री। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं वन अपॉन थ्री। अच्छा, अभी देखो नेक्स्ट हम करेंगे, ये भी सब्ट्रैक्ट करेंगे, है ना, एरो यहाँ पे है तो फोर अपॉन थ्री, तो हम करेंगे four upon three minus two upon three. अच्छा, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखो डिनोमिनेटर यहाँ पे भी सेम है, तो लाइक फ्रैक्शंस है, तो 3 डिनोमिनेटर सेम हो जाएगा। अच्छा, अभी क्या करेंगे, न्यूमरेटर्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, फोर माइनस टू तो हो जाएगा 2 ऊपर और नीचे हो जाएगा 3, तो टू अपॉन थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देते हैं टू अपॉन थ्री। अच्छा, अभी देखो, अभी हमें क्या करना है, ये बॉक्स फिल करना है। तो देखो एरो इस तरफ जब होगा, एरो है ना इस तरफ, तो क्या करना है, एडिशन करना है। तो ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे लिखना है, ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे लिखना है और ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे लिखना है। यही हम करेंगे।
अच्छा तो करते हैं two upon three plus four upon three, ठीक है। अच्छा अभी देखो ये भी लाइक फ्रैक्शंस है, है ना, क्योंकि यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लाइक फ्रैक्शंस का ऐड होगा, तो थ्री हो जाएगा, सेम डिनोमिनेटर है, ऊपर न्यूमरेटर्स का ऐड हो जाएगा टू प्लस फोर, तो हो जाएगा two plus four six upon three, ठीक है, ये हो जाएगा। तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में भी लेकर आ सकते हो, क्योंकि देखो थ्री से ये भी डिवाइड होगा, ये भी डिवाइड होगा, है ना, सेम नंबर से ऊपर नीचे कैंसिल होगा, तो ये भी कर सकते हो या तो सिंपली ये भी रख सकते हो। तो हम यही रखेंगे सिक्स अपॉन थ्री, यही रखेंगे। अच्छा अभी देखो one upon three plus two upon three करना है, प्लस टू अपॉन थ्री करना है, ठीक है, ऐड करना है। तो देखो डिनोमिनेटर सेम है तो थ्री हो जाएगा, ऊपर न्यूमरेटर्स का ऐड हो जाएगा वन प्लस टू, तो ये सब लाइक फ्रैक्शंस ही है, तो टू प्लस वन थ्री हो जाएगा और नीचे भी थ्री हो जाएगा। तो ये देखो सेम नंबर है तो ऊपर नीचे कैंसिल हो जाता है, या तो ये भी रख सकते हो, तो यही हम रखेंगे थ्री अपॉन थ्री, ऐसे ही रखेंगे। अच्छा तो देखो अभी ये दो ऐड करना है, one upon three plus two upon three, तो ये भी देखो लाइक फ्रैक्शन ही है, सेम है डिनोमिनेटर, तो थ्री हो जाएगा और ऊपर न्यूमरेटर्स का ऐड हो जाएगा वन प्लस टू, तो थ्री अपॉन थ्री। तो ये भी देखो कैंसिल होके वन होता है, पर हम ये भी रख सकते हैं या तो वन करके भी यहाँ पे लिख सकते हो, तो थ्री अपॉन थ्री हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो ये जो एडिशन सब्ट्रैक्शन का बॉक्स है ये कंप्लीट हो चुका है, तो ऐसे हमें कंप्लीट करना है। नेक्स्ट देखो, अच्छा ये भी सेम वे में ही होगा, और देखो ये जो एडिशन सब्ट्रैक्शन का बॉक्स है ये कंप्लीट करना है, क्या करके, एडिशन और सब्ट्रैक्ट करके। अच्छा तो देखो यहाँ पे भी सेम है, देखो यहाँ पे एरो है तो ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे लिखना है, ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे लिखना है, और यहाँ पे जो दो फ्रैक्शन आएगा ये दो फ्रैक्शन ऐड करके यहाँ पे लिखना है। और देखो और एक एरो नीचे की तरफ है तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना है, मतलब ये दो सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे लिखना है, ये दो सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे लिखना है, और यहाँ पे जो आएगा ये दो सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे लिखना है। अच्छा तो हम क्या करेंगे, हम या तो एडिशन करके देख सकते हो या तो सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हो, कोई भी एक चीज़ कर सकते हो। तो हम सब्ट्रैक्ट करके देखते हैं फर्स्ट, ठीक है। तो नीचे की तरफ हम ये दो बॉक्स फिल करेंगे, तो ये दो सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये दो सब्ट्रैक्ट करेंगे। अच्छा तो देखो वन अपॉन टू है माइनस Minus one upon three. अच्छा अभी देखो, ये देखो डिफरेंट डिनोमिनेटर्स है, मतलब अनलाइक Fractions है। अनलाइक Fractions का सब्ट्रैक्ट करना है, तो हमें क्या करना है, ये जो दो डिनोमिनेटर्स है इसको सेम करना है। और उसके लिए हम क्या करेंगे, फर्स्ट एलसीएम करके देखते हैं। अच्छा, टू और थ्री का एलसीएम हम करेंगे तो देखो टू वन ज़ा two, three as it is रहेगा, अभी three one as it is रहेगा, थ्री वन ज़ा थ्री, तो हो जाएगा टू इंटू थ्री सिक्स। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे सिक्स लेकर आना है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करके देखेंगे। तो टू से कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करो तो सिक्स होगा। देखो थ्री से मल्टीप्लाई करने से सिक्स हो जाएगा, है ना, टेबल में है। तो ऊपर भी सेम नंबर से ही मल्टीप्लाई करना है थ्री से, तो थ्री वन ज़ा थ्री हो जाएगा यहाँ पे। अभी देखो थ्री से कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करो तो सिक्स होगा, टू से मल्टीप्लाई करने से सिक्स होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ऊपर भी सेम नंबर से ही मल्टीप्लाई करना है टू से, टू वन ज़ा टू हो गया है। देखो लाइक Fractions आ गया है। अभी क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है लाइक Fractions का, तो डिनोमिनेटर सेम है तो सिक्स हो जाएगा और ऊपर हो जाएगा थ्री माइनस टू, तो सब्ट्रैक्ट कर देंगे न्यूमरेटर्स को, तो हो जाएगा थ्री माइनस टू वन और नीचे हो जाएगा सिक्स। तो ऐसे निकालना है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं वन अपॉन सिक्स। अच्छा, अभी नेक्स्ट इसको सब्ट्रैक्ट करके देखते हैं। तो देखो, अच्छा one upon three minus one upon four, ठीक है। अच्छा, सब्ट्रैक्ट करना है, यहाँ पे भी डिफरेंट डिनोमिनेटर्स है, तो क्या करना है, थ्री और फोर का एलसीएम निकालना है। तो देखो टू से जाएगा थ्री एज इट इज़ रहेगा, टू टू ज़ा फोर, टू से जाएगा थ्री एज इट इज़ रहेगा, टू वन ज़ा टू, अभी थ्री से जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री, वन रहेगा, तो two into two into three तो हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व यहाँ पे लेकर आना है हमें। अच्छा, तो क्या करना है, मल्टीप्लाई करके देखना है। देखो थ्री से कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करो तो ट्वेल्व आएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो फोर से मल्टीप्लाई करने से तो ऊपर भी फोर से ही मल्टीप्लाई करना है, तो फोर वन ज़ा फोर। यहाँ पे देखो फोर थ्री ज़ा थ्री से मल्टीप्लाई करो तो ट्वेल्व आएगा, टेबल में ही है, तो ऊपर भी थ्री से ही मल्टीप्लाई करना है, थ्री वन ज़ा थ्री। अभी देखो लाइक Fractions आ गया है, डिनोमिनेटर सेम है, तो इजी हो जाएगा। तो ट्वेल्व हो जाएगा नीचे और ऊपर माइनस हो जाएगा फोर माइनस थ्री, तो हो जाएगा वन और नीचे ट्वेल्व, तो वन अपॉन ट्वेल्व यहाँ पे हम लिख देंगे।
ठीक है, अभी हम ये रिमूव करके हम एडिशन करेंगे। अच्छा, अभी ये रिमूव हो चुका है। हम अभी क्या करेंगे, देखो ये दो जो फ्रैक्शन है इसको ऐड करके यहाँ पे लिखेंगे, ये दो फ्रैक्शन है इसको ऐड करके यहाँ पे लिखेंगे, ये दो फ्रैक्शन है इसको ऐड करके यहाँ पे लिखना है, क्योंकि एरो में इस साइड में है प्लस। अच्छा, तो हम ऐड करेंगे। अच्छा, तो देखो one upon two plus one upon three है ना, ये दो फ्रैक्शन का ऐड करना है। तो देखो डिफरेंट डिनोमिनेटर्स है, तो क्या करना है हमें सेम डिनोमिनेटर्स में लेकर आना है। इसके लिए एलसीएम करना पड़ता है। तो टू और थ्री का एलसीएम हमें पता है क्या होता है, सिक्स होता है, तो पहले हम कर चुके हैं। तो यहाँ पे सिक्स लेकर आना है, ठीक है। अच्छा, तो मल्टीप्लाई करके देखना है। देखो टू से कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करो तो सिक्स होगा, थ्री से मल्टीप्लाई करने से सिक्स आएगा, तो ऊपर भी थ्री से ही मल्टीप्लाई करना है, थ्री वन ज़ा थ्री। अभी देखो थ्री से कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करो तो सिक्स आएगा, टू से मल्टीप्लाई करो तो सिक्स आएगा, ऊपर भी टू से ही मल्टीप्लाई करना है, टू वन ज़ा टू। अभी लाइक फ्रैक्शंस का ऐड करना है, डिनोमिनेटर सेम है, तो नीचे हो जाएगा सिक्स, ऊपर होगा न्यूमरेटर्स का ऐड थ्री प्लस टू तो हो जाएगा फाइव और नीचे सिक्स, फाइव अपॉन सिक्स। तो यहाँ पे लिख देंगे फाइव अपॉन सिक्स। अच्छा, अभी हम नेक्स्ट ऐड करेंगे वन अपॉन थ्री प्लस, अच्छा थोड़ा स्पेस करके करते हैं, प्लस वन अपॉन फोर। अच्छा, यहाँ पे भी देखो डिफरेंट डिनोमिनेटर्स है, तो क्या करना है, सेम डिनोमिनेटर्स में लेकर आना है। तो इसके लिए एलसीएम करना है। थ्री और फोर का एलसीएम हमें पता है, पहले ही कर चुके हैं, ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है, करके देख लेना। अच्छा, तो ट्वेल्व हमें लेकर आना है, प्लस यहाँ पे ट्वेल्व। तो देखो थ्री से कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करो तो ट्वेल्व आएगा, फोर को मल्टीप्लाई करने से ट्वेल्व आएगा, ऊपर भी फोर को ही मल्टीप्लाई करना है, फोर वन ज़ा फोर। तो यहाँ पे देखो फोर से थ्री को मल्टीप्लाई करो तो ट्वेल्व आ जाएगा, है ना, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ऊपर भी थ्री से ही मल्टीप्लाई करना है, थ्री वन ज़ा थ्री। तो अभी देखो ये है डिनोमिनेटर सेम, तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेल्व और ऊपर हो जाएगा फोर प्लस थ्री, तो हो जाएगा सेवन और नीचे ट्वेल्व। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सेवन अपॉन ट्वेल्व। अच्छा, अभी क्या करना है, इसको ऐड करना है, one upon six plus one upon twelve, इसको ऐड करके देखना है। तो देखो यहाँ पे भी डिनोमिनेटर क्या है, डिफरेंट है, तो क्या करना है हमें डिनोमिनेटर को सेम करना है। तो एलसीएम करके देख सकते हो, है ना, एलसीएम करके देख सकते हो, या तो देखो सिक्स को अगर टू से मल्टीप्लाई करो ना तो ट्वेल्व ही आ जाएगा, तो सेम डिनोमिनेटर हो जाएगा, ऐसे भी कर सकते हो, या तो एलसीएम करके देख सकते हो। अच्छा, हम देख लेते हैं एलसीएम करके फिर भी।
सिक्स और ट्वेल्व का एलसीएम कर लेते हैं, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा twelve, two three as it is रहेगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा three, two into two into three, two two ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। देखो ट्वेल्व ही आएगा, तो यहाँ पे ट्वेल्व लेकर आना है। अच्छा, तो सिक्स से अगर टू को मल्टीप्लाई करो तो ट्वेल्व होगा, ऊपर भी टू से ही मल्टीप्लाई करना है, टू वन ज़ा टू, और यहाँ पे देखो सेम ही है, वन अपॉन ट्वेल्व ही है, तो इसको वन से मल्टीप्लाई करो तो ट्वेल्व आएगा, वन से मल्टीप्लाई करो तो वन आएगा, ठीक है। अच्छा, अभी देखो ये है सेम डिनोमिनेटर, हो जाएगा ट्वेल्व, ऊपर न्यूमरेटर्स को ऐड कर दो, टू प्लस वन हो जाएगा थ्री और नीचे ट्वेल्व। तो ये देखो थ्री अपॉन ट्वेल्व है, तो इसको सेम नंबर से ऊपर नीचे डिवाइड होगा, कैंसिल होगा, पर ये भी रख सकते हो, कैंसिल करके भी सिंपलेस्ट फॉर्म लिख सकते हो या तो ये भी रख सकते हो, तो हम यही रख देंगे थ्री अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। तो ऐसे हमें करना है। तो ये था Ex-7.6 का Part-3, और Part-4 की जो Video की लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा।